हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रिलीज सावलिया और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel R S automotive. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया के टॉप फाइव expensive scooters के बारे में। आज की वीडियो को पूरा देखें और ऐसे ही ऑटोमोबाइल अपडेट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ।
तो अगर स्कूटर्स की बात करें तो स्कूटर जो है वह काफ़ी अच्छा जो है रहता है बाइक के मुकाबले, क्योंकि स्कूटर्स को हैंडल करना काफ़ी इजी हो जाता है, क्योंकि स्कूटर एक गियरलेस व्हीकल होता है और गियरलेस व्हीकल को जो है सिटी में राइड करना काफ़ी आसान हो जाता है। और इसमें ज़्यादा पेट्रोल भी नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें ज़्यादातर जो स्कूटर्स होते हैं अच्छी माइलेज देते हैं। गियर वाले जो बाइक्स आते हैं उनसे कम माइलेज देते हैं, बट सिटी के मुकाबले काफ़ी अच्छी माइलेज आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। और उनका सबसे बड़ा फायदा कि आगे जो फुटबोर्ड होता है वो काफ़ी लंबा होता है, जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा सामान लोड कर सकते हैं और डिक्की भी आपको देखने को मिलती है, जिसकी वजह से आपकी चीज़ें सिक्योर भी रख सकते हैं और काफ़ी स्पेस भी आपको देखने को मिलता है। तो ये कुछ फ़ायदे हैं जिसकी वजह से लोग स्कूटर को ज़्यादा प्रीफर करते हैं। बट इंडिया जैसी कंट्री में स्कूटर्स के लोग इतने ज़्यादा शौकीन नहीं है, इसलिए ज़्यादातर लोग फैमिली स्कूटर्स लेते हैं, जिनमें तीन स्कूटर सबसे फेमस है। एक तो हो गया एक्टिवा, एक हो गया जुपिटर और एक हो गया मेस्ट्रो। तीन चार स्कूटर्स ऐसे हैं कि जो सबसे ज़्यादा बिकते हैं। अब कई लोगों को क्या होता है कि बाइक से स्कूटर ज़्यादा अच्छा लगता है और वो एक बाइक के जितने स्कूटर्स पर पैसा खर्च करना सही समझते हैं। जैसे कि मेरी बात कर लो, मुझे बाइक से जो है स्कूटर अच्छा लगता है, मतलब जो लो रेंज में जो स्कूटर आते हैं वो अच्छे लगते हैं। एक लाख रुपए के नीचे जो बाइक्स आते हैं उनसे स्कूटर्स लेना आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि उस प्राइस रेंज में आपको काफ़ी अच्छे स्कूटर्स देखने को मिल जाते हैं। तो जो expensive scooters है उनमें से फिफ्थ नंबर पर जो स्कूटर आता है वो है aprilla S R one fifty. अब जो aprilla S R one fifty है वो आपको एक काफ़ी अच्छा स्कूटर मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि ये परफेक्टली मेन के लिए डिजाइन किया गया है। ऐसा नहीं है कि इसे वुमन नहीं चला सकते, बट ये मेंस जो राइडर्स होते हैं उनके साथ काफ़ी सूट करता है। और इसका जो लुकिंग है वो इंडिया में जो सभी स्कूटर्स आते हैं उनमें से सबसे आप अच्छा इसका लुकिंग बोल सकते हो, क्योंकि मुझे इसका लुकिंग काफ़ी अच्छा लगता है और ज़्यादातर लोगों को इसका लुकिंग काफ़ी अच्छा लगता है। और एप्रिला ऐसे ही स्कूटर्स को डिज़ाइन करते हैं जो कि मैन राइडर्स को अट्रैक्ट करे। तो इसमें आपको 154 सीसी का एक इंजन देखने को मिल जाता है। पावर इसकी थोड़ी कम है जो कि है 10.4 bhp, जो कि कम नहीं है और एक स्कूटर्स में काफ़ी अच्छा पावर इसे बोल सकते हो। और टॉर्क है 11 नैनोमीटर का।
अब इसके प्राइसिंग की बात करें तो इसका प्राइसिंग है seventy four thousand rupees but इसका जो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है वो है कि इसमें कार्बोरेटर लगा हुआ है, जो कि आपको कहीं ना कहीं थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट करने वाली बात लगती है, क्योंकि अगर इसी जगह फ्यूल इंजेक्टर लगा होता तो आपको काफ़ी अच्छी जो है माइलेज मिलती और काफ़ी अच्छा एक्सेलरेशन भी मिलता, जिसकी वजह से पावर भी काफ़ी बढ़ाया जा सकता था। बट इसको जो है फिफ्थ पोजीशन पर रखा है expensive scooters के मामले में। तो अब फोर्थ नंबर की पोजीशन पर आने वाले स्कूटर्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो जो फोर्थ नंबर पर आने वाला स्कूटर है वो है हीरो की तरफ से आने वाला hero electric photon स्कूटर। हाँ, तो फोर्थ नंबर पर आने वाला स्कूटर जो है expensive scooter वो है इलेक्ट्रिक स्कूटर। अब इसके कुछ हाईलाइट्स की बात करें तो इसमें आगे में लगे हुए हैं टेलीस्कोपिक फोक्स, डिस्क ब्रेक लगे हुए हैं और इसमें साथ ही में एंटी थीफ अलार्म का ऑप्शन देखने को मिलता है। और इसका जो पावर है वो भी काफ़ी अच्छा है, बट इसकी जो पावर रेंज है वो काफ़ी कम आपको देखने को मिलती है, जिस प्राइस में आपको ये देखने को मिलता है। इसकी जो पावर रेंज है वो इकोनॉमी मोड में है 80 किलोमीटर्स की और पावर मोड में है 50 किलोमीटर्स की। और इसका जो प्राइस है वो है एटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। अब एटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में आपको क्या देखने को मिलता है, सिर्फ 80 किलोमीटर की पावर रेंज, जो कि काफ़ी कम आप जिसे बोल सकते हो। और इसकी प्राइस एक्चुअल में एटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ है, क्योंकि ये आपको शोरूम में एटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में ही देखने को मिलता है। बट अगर आप इसी एटी सेवन थाउजेंड में खरीदते हैं, उससे अच्छा है आप रिवोल्ट की तरफ से आने वाली आर वी तीन सौ बाइक, यानी कि Revolt R V three hundred bike जो आती है वो इससे दस या बारह हज़ार रुपये महंगी देखने को मिलती है। मुझे रिवोल्ट कंपनी ने स्पॉन्सर नहीं करा, बट ऐसे ही बता रहा हूँ फॉर नॉलेज। वो आपको दस से बारह हज़ार रुपये महंगे में देखने को मिलते हैं। बट उसके जो प्लस फीचर्स है वो आपको बता दूं, उसमें एक तो एक काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि है एग्जॉस्ट साउंड, जो कि सभी यंग राइडर्स को अट्रैक्ट करता है। उसकी डिज़ाइन इससे अच्छी है और उसका जो रेंज है वो भी इससे डबल है, यानी कि उसमें आपको 150 किलोमीटर्स का रेंज देखने को मिलता है। तो अगर आप यही लेना चाहते हैं तो इसमें 10 या बारह हज़ार मिलाकर आप रिवोल्ट आर वी थ्री हंड्रेड ले सकते हो और उसमें शायद आपको थोड़ी सब्सिडी भी मिल सकती है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से मिलती है। तो ये स्कूटर तो फुल्ली ओवर प्राइस है। अगर यही स्कूटर सिक्सटी फाइव थाउजेंड में आपको मिलता तो ठीक रहता इस जो है यह फीचर्स को देखते हुए। तो अब बात कर लेते हैं थर्ड नंबर के स्कूटर के बारे में। तो जो थर्ड नंबर पर आने वाला स्कूटर है वो एक पेट्रोल स्कूटर है, ये कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर नहीं है। ये है वेस्पा की तरफ से आने वाला vespa elegant 150। अब जो वेस्पा कंपनी है वो बेसिकली स्कूटर्स की जो सभी रेंज आती है उसमें एक क्लासिक कंपनी है। क्लासिक कैसे कि जो बाइक्स की सभी रेंज आती है उसमें रॉयल एनफील्ड एक क्लासिक कंपनी है, वो क्लासिक बाइक्स बनाते हैं। तो ऐसे ही वेस्पा जो है एक क्लासिक स्कूटर्स बनाती है। वेस्पा के जो है कई दीवाने हैं, कई लोग वेस्पा को पसंद करते हैं, वेस्पा के स्कूटर्स को। और वेस्पा के जो सभी स्कूटर्स होते हैं वो काफ़ी हाई रेंज में आपको देखने को मिलते हैं, क्योंकि इसकी बिल्ड क्वालिटी ही इस तरह की होती है। आप वेस्पा के स्कूटर्स में आपने एक बात नोटिस की होगी कि ये जो है आपको जो अपर बॉडी होते हैं उसमें आपको ज़्यादातर कहीं भी स्क्रूज नहीं देखने को मिलते, क्योंकि वेस्पा की बिल्ड ही इतनी अप लेवल की होती है कि उसे जो है नॉर्मल मैकेनिक तो ठीक भी नहीं कर सकता, ऐसे वेस्पा के स्कूटर्स आते हैं। तो वेस्पा के स्कूटर्स अगर आप क्लासिक स्कूटर्स के दीवाने हैं तो आप इस स्कूटर्स को खरीद सकते हैं। तो वेस्पा का जो एलिगेंट 150 है वो वेस्पा का है वी एक्सएल 150 के जैसा ही आपको थोड़ा देखने को मिलता है। और इसमें जो है एलिगेंट 150 उसमें काफ़ी अच्छा लुकिंग देखने को मिलता है। आगे जो है वाइंड स्क्रीन लगे हुए हैं और साथ में इसमें लगा हुआ है 150 सीसी का इंजन। इसका जो पावर है वो सेम आपको जो एप्रिला में देखने को मिलता था वही सेम पावर 11.5 bhp का पावर है और 11.4 नैनोमीटर का टॉर्क है। पावर के मामले में भी अच्छी गाड़ी है, वैसे पावर इसका कम नहीं है, बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। थोड़ा प्राइस जो है वो थोड़ा हाई है, बट स्कूटर की जो बिल्ड है वो काफ़ी अच्छी की जाती है वेस्पा के स्कूटर्स की, इसलिए इसका प्राइस नॉर्मल ही बोल सकते हैं। इसका प्राइस है 1.12 लैक्स रुपीस। एक स्कूटर्स के लिए कौन सवा लाख रुपए देगा, बट जो वेस्पा के दीवाने होते हैं उन्हें ये प्राइस जो है कुछ भी नहीं लगता, वो एक स्कूटर के लिए भी सवा लाख रुपए देने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि इसकी बिल्ड ही ऐसी की जाती है। तो ये तो बात हो गई थर्ड नंबर पर आने वाले स्कूटर्स के बारे में। अब जो सेकंड नंबर पर आने वाला स्कूटर है वो फिर से एक आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने को मिलता है। तो अब बात कर लेते हैं सेकंड नंबर पर आने वाले expensive scooter के बारे में। तो जो सेकंड नंबर पर आने वाला सबसे expensive scooter है वो है ओकिना की तरफ से आने वाला। ओकिनावा जो है कंपनी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर की कंपनी है, काफ़ी जानी मानी कंपनी है, जिसकी तरफ से आने वाला आई प्रेज स्कूटर। ये जो स्कूटर है आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर में मैं इसे सबसे अच्छा स्कूटर बोलूँगा, क्योंकि ये जो प्राइस रेंज में आता है और इसके जो फीचर्स है वो दोनों काफ़ी अच्छे हैं, क्योंकि इस प्राइस में ये फीचर आपको मिलना थोड़ा मुश्किल रहता है। तो अब इसके फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो इसका जो फीचर है उसका लिस्ट काफ़ी लंबा है, तो मैंने उसे फ़ोन में लिख कर रखा है, उसमें से बताता हूँ। तो सबसे पहले इसमें आपको देखने को मिलता है जियो फेंसिंग, साथ ही में वर्चुअल स्पीड लिमिट। अब ये फीचर जो है वो क्या होता है कि आप मोबाइल से जो है इसकी स्पीड लिमिट कर सकते हो। कई बार क्या होता है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को ये स्कूटर चलाने के लिए देते हैं, बट उसे अगर स्पीड लिमिट करना हो तो वो भी स्पीड लिमिट कर सकते हैं और साथ में स्पीड को ट्रैक भी कर सकते हैं।
एस ओ एस नोटिफिकेशन जो कि इमरजेंसी के वक्त काफ़ी काम आता है। बैटरी हेल्थ ट्रैकर जो कि आपको बैटरी की हेल्थ बताता है कि बैटरी सही हालत में है, सही से चार्ज हो रही है, जिसे कहते हैं battery health tracker. GPS GPS का ऑप्शन होना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि कई बार जीपीएस जो है वो अगर आप फ़ोन पर खोल कर रखते हैं बाइक में तो वो थोड़ी दिक्कत देता है। कार में कोई प्रॉब्लम नहीं होती बट बाइक में जीपीएस में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो इसमें आपको इनबिल्ट जीपीएस का ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही में इसका जो फुल चार्जिंग टाइम है वो है तीन घंटे का, बट इसका जो बैटरी बैकअप है यानी कि इसकी जो बैटरी रेंज है वो है 160 से लेकर 180 किलोमीटर की। तीन घंटे में 180 किलोमीटर की बैटरी रेंज आपको सबसे अच्छी आप इसे बोल सकते हो। इससे अच्छा इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको शायद इस प्राइस रेंज में ना देखने को मिले, फ्यूचर में शायद कोई लॉन्च हो, बट अब तक इससे अच्छा स्कूटर्स लॉन्च नहीं हुआ है। इसकी जो प्राइस है वो है 1.15 लाख रुपीस, यानी कि करीब करीब सवा लाख रुपए। ये प्राइस रेंज में जो है ये स्कूटर काफी अच्छा आप इसे बोल सकते हो। तो ये तो हो गई दूसरे नंबर पर आने वाला expensive scooter. अब बात कर लेते हैं पहले नंबर पर आने वाले expensive scooter के बारे में। तो जो पहले नंबर पर आने वाला expensive scooter है वो अगेन आपको एक इलेक्ट्रिक स्कूटर ही देखने को मिलता है, जो कि काफी जाना माना इलेक्ट्रिक स्कूटर है। और इसके रिव्यू जो है वो भी यूट्यूब पर और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफी ज्यादा हुए हैं, जो कि है एथर की तरफ से आने वाला 450X। ये जो स्कूटर है वो अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर की रेंज में पावर के लिए काफी जाना जाता है, क्योंकि इसका पावर ही इतना ज्यादा है, क्योंकि एक काफी कम टाइम में काफी टॉप स्पीड तक पहुँच जाता है। इसकी टॉप स्पीड 60 से भी थोड़ी ज्यादा आपको देखने को मिलती है। इसके तीन पावर मोड से, और इसके अगर जो रेंज है बैटरी रेंज उसकी बात करें तो यस आपको 45 से 75 किलोमीटर की बैटरी रेंज देता है। बट इसका जो पिकअप है वो आपको एक पेट्रोल जो स्कूटर आता है उसमें भी नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें है 20 नैनोमीटर का पिकअप टॉर्क, यानी कि इसका पिकअप जो है वो आपको एक पेट्रोल स्कूटर से भी ज़्यादा देखने को मिलता है। इसी वजह से इसका प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा नहीं बट इसके जो फीचर्स है उनसे ये प्राइस जो है अच्छा है। इसमें भी आपको अगेन जीपीएस का ऑप्शन देखने को मिलता है और इसका जो प्राइस है वो है 1.45 लाख रुपीस। बट ये अगर आप expensive scooter तो बोल सकते हैं, बट इसी में अगर गवर्नमेंट की सब्सिडी आपको अगर मिलती है तो यही स्कूटर आपको पड़ता है 1.22 लाख रुपीस में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप एक पावर स्कूटर के शौकीन हो और अगर आपको पेट्रोल स्कूटर नहीं लेना है बट आपको एक इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना है तो आप बेशक इसे ले सकते हैं।
इसकी जो डिज़ाइन है वो सभी इलेक्ट्रिक स्कूटर से काफ़ी अच्छी है। ओकिनावा का जो स्कूटर है, Okinawa i prise, उसकी डिज़ाइन थोड़ी बल्कि है, लुक में इतनी अच्छी नहीं, बट जो ather 450 x है वो लुकिंग में भी काफ़ी अच्छा है, फीचर में काफ़ी अच्छा है, स्पीड में भी अच्छा है, बट इसकी जो रेंज है वो थोड़ी सी कम आपको देखने को मिलती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी ही ऑटोमोबाइल अपडेट्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज से आपको एक दिन में दो वीडियोस देखने को मिलेंगे, तो ऐसे ही ऑटोमोबाइल अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।